एक समय की बात है, एक दूर दराज के राज्य में दो राजकुमारियां रहती थीं, जिनकी जिंदगी बिल्कुल अलग थी। राजकुमारी इसाबेला एक भव्य महल में रहती थी, जो संगमरमर और सोने से बना था, जहां उसके लिए हर वक्त सेवक मौजूद रहते थे। वह सबसे बेहतरीन रेशमी कपड़े पहनती थी, जो कीमती गहनों से सजे होते थे, और सबसे स्वादिष्ट भोजन खाती थी। उसकी जिंदगी ऐशो आराम से भरी हुई थी, लेकिन वह अक्सर अकेलापन महसूस करती थी और महल की दीवारों के बाहर की दुनिया से खुद को दूर समझती थी। दूसरी ओर राजकुमारी अमेलिया एक साधारण से घर में रहती थी, जो राज्य के किनारे पर स्थित था। हालांकि वह भी शाही खून से थी, लेकिन उसका परिवार कठिनाइयों में फंसा हुआ था और वे बहुत सादा जीवन जीते थे। अमेलिया साधारण लेकिन साफ सुथरे कपड़े पहनती थी और अपने माता-पिता के साथ खेतों में काम करती थी। धन की कमी के बावजूद उनका परिवार खुश और एकजुट था और अमेलिया अपनी दयालुता और उदारता के लिए पूरे गांव में जानी जाती थी। एक दिन राज्य भर में एक शाही घोषणा की गई कि राजा के जन्मदिन के अवसर पर एक विशाल बॉल का आयोजन किया जाएगा, जिसमें सभी रईसों को आमंत्रित किया गया था। राजकुमारी इसाबेला इस मौके पर अपनी सुंदरता और धन का प्रदर्शन करने के लिए बेहद उत्साहित थी। उसने दिन रात तैयारी की और सबसे शानदार गाउन और सबसे महंगे गहने चुने, ताकि वह सबकी नजरों में सबसे ज्यादा चमकदार लगे। अमेलिया को भी निमंत्रण मिला। पहले तो उसने जाने में हिचकिचाई, क्योंकि उसके पास पहनने के लिए कोई महंगा कपड़ा नहीं था, लेकिन उसके माता-पिता ने उसे जाने के लिए प्रेरित किया और याद दिलाया कि असली सुंदरता दिल से होती है। अमेलिया ने अपना सबसे अच्छा सादा पोशाक पहना और बालों में एक फूल लगाकर जाने का फैसला किया। बॉल की रात महल रोशनी से जगमगा रहा था और वहां संगीत और हंसी खुशी का माहौल था। इसाबेला एक शानदार बग्घी में आई और जैसे ही वह बॉल रूम में दाखिल हुई, सभी की नजरें उसी पर थीं। वह इस ध्यान से खुश थी, लेकिन जल्द ही खुद को अलग थलग महसूस करने लगी, क्योंकि अधिकतर लोग उससे बात करने में हिचकिचा रहे थे। अमेलिया पैदल आई, जहां उसका स्वागत हंसते मुस्कुराते चेहरों से हुआ। उसने मेहमानों के साथ नाच गाना किया और उसकी सच्ची खुशी और दयालुता ने लोगों को उसकी ओर आकर्षित किया। यहां तक कि राजा ने भी उसकी सादगी और विनम्रता को देखा और उससे प्रभावित हुए।
रात के अंत में पड़ोसी राज्य का एक राजकुमार अलेक्जेंडर बॉल में आया। वह बेहद सुंदर और आकर्षक था और इसाबेला की सुंदरता से प्रभावित होकर उसे नाचने के लिए आमंत्रित किया। लेकिन जब उन्होंने नृत्य किया तो राजकुमार ने जल्द ही महसूस किया कि इसाबेला को खुद के सिवा किसी और में दिलचस्पी नहीं है और वह जल्दी ही ऊब गया। फिर राजकुमार अलेक्जेंडर ने अमेलिया को देखा, जो मेहमानों के साथ हंसी मजाक कर रही थी। वह उसके पास आया और उसे नाचने के लिए कहा। उसे यह जानकर खुशी हुई कि अमेलिया न केवल सुंदर है, बल्कि दयालु और दिलचस्प भी है। वे दोनों घंटों तक नाचते और बातें करते रहे और अलेक्जेंडर ने एक ऐसा संबंध महसूस किया जैसा उसने पहले कभी नहीं किया था। जब बॉल समाप्त हुई, इसाबेला को बहुत गुस्सा आया। वह सोच रही थी कि कैसे एक साधारण कपड़े पहनने वाली लड़की ने सबको प्रभावित कर दिया। लेकिन जब उसने अमेलिया और अलेक्जेंडर को साथ देखा तो उसे समझ में आया कि असली सुंदरता और धन गहनों और कपड़ों में नहीं, बल्कि दिल और आत्मा में होता है। जल्द ही राजकुमार अलेक्जेंडर ने अमेलिया से शादी का प्रस्ताव रखा और उसने खुशी खुशी स्वीकार कर लिया। उनकी शादी एक भव्य समारोह में हुई, जो धनों की नहीं, बल्कि उनके बीच के प्रेम और खुशी की प्रतीक थी। इसाबेला अमेलिया से प्रेरित होकर अपने व्यवहार में बदलाव लाने लगी। उसने अपने दिल को दूसरों के लिए खोला और सच्ची खुशी महसूस करने लगी। उस दिन के बाद राज्य न केवल धन में बल्कि दयालुता और उदारता में भी समृद्ध हुआ, जो अमेलिया के उदाहरण से प्रेरित था। उन्होंने सबको यह सिखाया कि सबसे बड़ी दौलत एक दयालु दिल और एक उदार आत्मा होती है। और इस तरह अमीर राजकुमारी और गरीब राजकुमारी ने अपनी अपनी खुशियों की राहें पाईं और राज्य को यह सिखाया कि सबसे बड़ी दौलत एक दयालु और उदार हृदय है। कहानी समाप्त।